नमस्कार, मैं हूं अनुपमा, Glibs डॉट इन में आपका स्वागत है। गरियाबंद जिले में इन दिनों वी.आई.पी. एप्रोच का खेल स्वास्थ्य विभाग में चल रहा है। स्वास्थ्यकर्मी जिले में अपनी मनचाही जगह पर पोस्टिंग करवाकर काम कर रहे हैं और पोस्टिंग नहीं हो पा रही है तो भी अप्रोच के सहारे किसी भी स्वास्थ्य केंद्र में मूल पोस्टिंग को छोड़कर सालों से काम कर रहे हैं, चाहे वो नियम में हो या नियम के विरुद्ध। इस बात की कोई परवाह नहीं, क्योंकि उनके पीछे तो नेता मंत्रियों का हाथ है। देखिए वी.आई.पी. अप्रोच वाला स्वास्थ्य विभाग का कारनामा। गरियाबंद जिले के राजिम सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र के अधीनस्थ उप स्वास्थ्य केंद्र कोमा में स्वास्थ्य कर्मी की मनमानी के चलते स्वास्थ्य व्यवस्था बदहाल है। एक उप स्वास्थ्य केंद्र में तीन एएनएम पदस्थ हैं। हालांकि उप स्वास्थ्य केंद्र के सेटअप के अनुसार एक एएनएम का पद स्वीकृत है। जिम्मेदार अधिकारी की लापरवाही के चलते एक ही उप स्वास्थ्य केंद्र से तीनों एएनएम का वेतन आहरण हो रहा है। हालांकि दो एएनएम राजिम सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में संलग्नीकरण के तहत अपनी सेवाएं दे रहे हैं, जबकि शासन की माने तो संलग्नीकरण करने का विभाग के द्वारा शक्ति से पाबंदी है। इस बाबत जब जानकारी लेने पहुंचे तो खंड चिकित्सा अधिकारी ने गोलमोल जवाब देते हुए अपने मार्फत कर्मचारियों को रिलीव करने की बात कही।
जो एएनएम कार्यरत है उसको व्यवस्था के तौर पर कार्य करने का उच्च कार्यालय से उनको आदेशित हुआ है।
नाम। कौन दो एन एम हैं सर उनके नाम?
दो एएनएम जो मूल रूप से पदस्थापना हुई हुई है जिनकी, एक सुचित्रा सरकार जो वहाँ की एएनएम थी और एक जो है पुष्पा साहू जो अभी अभी चार छः महीने पहले स्थानांतरित होकर आई है।
वो कहाँ के लिए स्थानांतरित हुई पुष्पा साहू?
कोमा उप स्वास्थ्य केंद्र के लिए कनेसर छुरा ब्लॉक से कने, कोमा उप स्वास्थ्य केंद्र के लिए उसका स्थानांतरण आदेश आया है।
तो क्या उन्होंने वहाँ कार्य कर प्रारंभ कर दिया है?
नहीं नहीं, चूँकि वहाँ पर पहले से ही एएनएम पदस्थ है और एक उप स्वास्थ्य केंद्र में जो अभी वर्तमान में जो काम कर रही है एएनएम, जो कि स्थापना व्यवस्थापन के तहत जिसको लगाया गया था, वो वहाँ पर रह के काम कर रही है और अपनी सेवा दे रही है। इसलिए जो कनेसर से जो पदस्थ होकर आई है सिस्टर, उसको हमने सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र के व्यवस्था देखने के लिए अभी काम में लिया जा रहा है।
जो सुचित्रा सरकार जो सुचित्रा सरकार।
राजिम के उप स्वास्थ्य केंद्र कोमा में एक लंबे अरसे से सुचित्रा सरकार एएनएम की पदस्थापना शासन स्तर पर होने से सेवाएं दे रही थीं। वहीं उनका स्टाफ नर्स की ट्रेनिंग में चले जाने से पद रिक्त होते ही फिंगेश्वर विकासखंड के उप स्वास्थ्य केंद्र बामनदेही की एएनएम चित्रलेखा ध्रुव की वैकल्पिक व्यवस्था की गई, जो कि विगत चार सालों से अपनी सेवाएँ उप स्वास्थ्य केंद्र कोमा में दे रही हैं। कोमा उप स्वास्थ्य केंद्र में मूल रूप से पदस्थ सुचित्रा सरकार की ट्रेनिंग समाप्त होते ही शासन का आदेश पत्र 14 अगस्त 2017 को उनका स्थानांतरण छुरा विकासखंड के कनेसर उप स्वास्थ्य केंद्र में करने उपरांत कनेसर उप स्वास्थ्य केंद्र की एएनएम पुष्पा साहू को अग्रिम आदेश पर्यंत कोमा में पदस्थापना किया गया, जिसके एवज में दोनों ही स्थानांतरित एएनएम राजिम सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में संलग्नीकरण के तहत अपनी सेवाएँ खंड चिकित्सा अधिकारी के संरक्षण में दे रहे हैं।
कनेसर से जो सिस्टर आई है उसके जगह पर सुचित्रा सरकार सिस्टर का ट्रांसफ़र हुआ है।
तो क्या रिलीफ वगैरह?
चूँकि अभी वो मेडिकल अवकाश में है तो एक महीने के मेडिकल अवकाश में है तो जैसे ही आएगी तो उसको रिलीव कर दिया जाएगा कनेसर के लिए।
कितने दिन के लिए? अभी तक उनकी सेवाएँ कहाँ हैं तो?
अभी तक उनकी सेवाएँ तो जो है स्टडी लीव से आने के बाद वो जो है सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में काम कर रही थी और स्थानांतरण आदेश के बाद वो चिकित्सा अवकाश में चली गई है तो अवकाश में आने के पश्चात उसको रिलीव कर दिया जाएगा।
तो
वहीं एएनएम चित्ररेखा ध्रुव, जिनकी मूल पोस्टिंग छुरा विकासखंड के उप स्वास्थ्य केंद्र बामनदेही में है, वो अब भी कोमा में पिछले चार सालों से सेवाएँ दे रही हैं। इससे ये माना जा रहा है कि किसी मंत्री या नेता के दबाव में आकर खंड चिकित्सा अधिकारी और जिला मुख्य चिकित्सा अधिकारी ने ये व्यवस्था बनाई है।
2000 से 2005 तक बमहन में थी, उसके बाद में कोमा आई हूँ। 2005 से छः तक ना कोमा में ड्यूटी की हूँ। उसके बाद में ना दीदी की पोस्टिंग हुआ एल एस बी बन गई, आरती दास दीदी, कुमारी आरती दास तो मैं राजिम में गई उसके बाद में।
किसका? किसका? बमहनदेही से आप क्या ट्रांसफ़र हुआ था आपका क्या किस वजह
हाँ मेरा ट्रांसफ़र हुआ था कोमा में।
कोमा के लिए ट्रांसफ़र हुआ था।
जी हाँ।
तो अभी मूल पोस्टिंग यही है।
मूल पोस्टिंग बमहन के नाम से है सर मेरा अभी।
लेकिन यहाँ अटैच में है।
हाँ मैं अटैच में चल रही हूँ।
कितने साल से?
मैं आठ साल तो राजिम में थी।
नहीं नहीं यहाँ कितने साल से?
मैं साढ़े तीन साल से कोमा हूँ।
बम्हनीडीह से जब ट्रांसफ़र हो गया है आपका तो वहाँ से पेमेंट क्यों मिल रहा है?
मैं नहीं जानती उसको।
अच्छा। अच्छा यहाँ बताएँगे यहाँ जी, जी किनका मूल पोस्टिंग है या था?
मूल पोस्टिंग सरकार सिस्टर का था।
हम्म।
उसके बाद में वो कनेसर से पुष्पा साहू आई।
नहीं नहीं अभी कौन है अभी कौन है? अभी का बताओ।
अभी पुष्पा साहू। कोमा में?
अभी यहाँ हाँ कोमा में पुष्पा साहू का है।
हाँ जी।
क्या वो है यहाँ?
हाँ राजिम में है ना।
नहीं यहाँ कोमा में है।
कोमा में क्यों नहीं जाता?
नहीं, कोमा में मैं हूँ।
अच्छा तो पुष्पा साहू का है?
पुष्पा साहू राजिम में है।
और सरकार सिस्टर?
सरकार सिस्टर ट्रेनिंग में गई थी।
हम्म।
ट्रेनिंग से आ गई है, वो भी राजिम में है अभी।
इस पूरे मामले पर खंड चिकित्सा अधिकारी ने अपनी सफाई में कहा कि वे शासन के आदेश का पालन कर रहे हैं।
हाँ यदि रिटर्न में दे, यदि देखा जाए तो एक उप स्वास्थ्य केंद्र में तीन की पदस्थापना जो है शासन का ही आदेश है।
तो कहीं अव्यवस्था नहीं होती इससे?
नहीं नहीं, तीन के हमारे पास जितने हैंड होंगे कर्मचारी जनता को उतनी सुविधा होगी। हम उस कर्मचारी के काम के हिसाब से उसकी और भी अन्य जगह यदि उसकी आवश्यकता है तो उससे अनुरूप काम लिया जा रहा है।
अभी तक विभाग से कुछ रिटर्न में आया है कि उनके रिलीव किए जाने हैं या फिर उनको स्थानांतरण किया जाना है, ऐसा कुछ आदेश?
हाँ नहीं नहीं, वो तो विभागीय आदेश है कि जो कर्मचारी स्थानांतरित है उसको जल्द से जल्द रिलीव किया जाए, लेकिन चूँकि चिकित्सा अवकाश में होने के कारण जो है अभी रिलीव नहीं किया गया है।
लगभग ये कितने लग दिन हो गए, कितना साल हो गया होगा?
तीन साल के अध्ययन अवकाश के बाद जो है उसका स्थानांतरण आदेश आया है अभी अभी, आ, तो दो तीन महीने तो हो ही गया है।
हम्म।
इस पूरे मामले से ये साफ होता है कि स्वास्थ्यकर्मी अपनी मनचाही जगहों पर अप्रोच लगाकर ट्रांसफ़र करवा रहे हैं, क्योंकि जीता जागता मामला उजागर आरटीआई से हुआ, जिसमें बताया जा रहा है कि जिला मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी को ट्रांसफ़र करने का अधिकार नहीं है। लेकिन मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी अरुण कुमार रात्रे ने एक स्वास्थ्य कर्मी का स्थानांतरण करते हुए आदेश पत्र में लिखा है कि माननीय अजय चंद्राकर स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण छत्तीसगढ़ शासन के टेलीफोन से निर्देशानुसार किया गया है।
जिला गरियाबंद के स्वास्थ्य विभाग में खुलकर धांधली चल रहा है, चाहे वो एएनएम की भर्ती में हो या फिर दवाई खरीदी में घोटाला। अधिकारियों को किसी बात की डर नहीं है और खुलकर अपनी मनमानी चला रहे हैं। एक आदेश मेरे हाथ में है, जिस आदेश को देखकर आप भी हैरान हो जाएंगे। यह जो आदेश है ये किसी वी.आई.पी. अप्रोच से कम नहीं है। इसमें साफ तौर पर मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी ने ये लिखा है कि हीरालाल साहू ग्रामीण स्वास्थ्य संयोजक, जो तुमगांव महासमुंद जिला के उप स्वास्थ्य केंद्र में पदस्थ था, माननीय अजय चंद्राकर स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग छत्तीसगढ़ के टेलीफोन से निर्देशानुसार रिक्त पद स्वास्थ्य संस्था उप केंद्र धमनी विकासखंड फिंगेश्वर किया जाता है। ये आदेश मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी अरुण रात्रे ने जारी किया है। इसमें साफ तौर पर वी.आई.पी. अप्रोच लिखा हुआ है। मंत्री का फोन आना और मंत्री द्वारा ये कहा जाना है कि उसे दूसरे जगह स्थानांतरित किया जाए, इस तरह का धांधली चल रहा है। क्या एक मंत्री को इस तरह का काम करना चाहिए? ये इस बात में कितनी सत्यता है ये तो जांच का विषय है, लेकिन जो कुछ भी हमारे हाथ में है ये तो यही बता रहे हैं कि स्वास्थ्य विभाग में वी.आई.पी. अप्रोच चलता है। अगर किसी स्वास्थ्यकर्मी का अधिकारी से जम नहीं रहा है तो उसे दूर भेज दिया जाता है। अगर कोई स्वास्थ्यकर्मी किसी मंत्री या नेता का वी.आई.पी. अप्रोच लेकर आता है तो उसे मनचाहा जगह दिया जाता है ताकि वो आराम से कार्य कर सके।
ये स्थिति गरियाबंद जिला में चल रहा है।
अभी हाल ही में जिले के स्वास्थ्य विभाग में 14 स्वीकृत पदों में इकचालीस पद फर्जी तरीके से लिए जाने का एक बड़ा मामला खुलासा होने के बावजूद भी शासन प्रशासन के जिम्मेदार अधिकारियों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई नहीं होने से उनके हौसले बुलंद होने के चलते मनमानी का एक बड़ा मामला उजागर हुआ है।
स्वास्थ्य विभाग में यहाँ तक ये चल रहा है कि अगर कोई जगह पसंद नहीं आता है तो वो बाकायदा मंत्री नेता का वी.आई.पी. अप्रोच लेकर आता है और अधिकारियों को कहता है कि मुझे मनचाहा जगह चाहिए और वो मनचाहा जगह उसे मिल जाता है। इस पर सवाल ये खड़ा होता है कि क्या स्थानांतरण में क्या भारी भरकम पैसों का धांधली चल रहा है? सवाल यह भी उठता है कि क्या एक स्वास्थ्य कर्मचारी वी.आई.पी. अप्रोच के सहारे नौकरी कर सकता है या फिर उसकी नौकरी भी वी.आई.पी. अप्रोच के सहारे ही लगा है? ये पूरा मामला जांच का विषय है। आखिर सवाल यहाँ पे ये भी उठता है कि क्यों शासन प्रशासन ऐसे अधिकारियों पर नकेल क्यों नहीं कसती जो व्यवस्था बिगाड़ने में पूरा सहयोग करते हैं, और क्यों छत्तीसगढ़ शासन ऐसे नेताओं और मंत्रियों को मंत्रियों पर नकेल क्यों नहीं कसती? ये सबसे बड़ा सवाल है। हालांकि ये पूरा जांच का विषय है, इसमें जांच करने में कई बड़े खुलासे होंगे, लेकिन जो कुछ भी सामने आया है ये काफी हैरान कर देने वाला है, क्योंकि वी.आई.पी. अप्रोच इतना ज्यादा है कि उसी के भरोसे सरकारी संस्थाएं चल रहे हैं और अधिकारी कर्मचारी कार्रवाई से बिल्कुल नहीं डर रहे हैं, क्योंकि उनके पीछे तो कई लोगों का हाथ है, यानी साफ कह सकते हैं कई बड़े नेताओं का हाथ है। बहरहाल देखना दिलचस्प होगा कि इस पूरे मामले पर क्या कार्रवाई शासन प्रशासन करती है या फिर मौन धारण करके यूं ही तमाशा देखते रहेगी। Glibs डॉट इन के लिए कैमरामैन लक्ष्मी शंकर के साथ Sheikh Imran, गरियाबंद। Glibs dot in में खबरों का सिलसिला लगातार जारी है।
For more information, log on to www.glibs.in.